खबरा योध्या से जवापर उतरप्रदेश फे लाव स्पीकर खुलेखर भवाच और राव चोड़ रहा है उतरप्रदेश मुख्यमंत्री योग्या आदतनात ते भी आदेश हुया है कि मंदिर हो या मजद ये गुर्दवारा हो या फट सार्वजन एक जगह हो वहाँ पर लाव स्पीकर धीमी गती से ही बजा जाए जितनी रहे कि परिसर तक ही सीमित रहे सेम योगी के सादेश का योद्या के संत और बाबरी मस्जित के पूर पक्षका रहे एक बालमसारी और हर्मान गड़ी पुझारे राजुदास सितारीफ की दोनोंने फैस एक अस्वागत किया है और कहा है कि गाइड लाइन है उत गाइड लाइन के सब को पालन करना क्योंकि अजीन की आवाद जो है नमाजियों के कान में बा खुझ पहुँच जाती है जिनको नमाज पढ़ना है वो लोडिसिकर के सारे नही रहते उनके कानों में आवज अपने आप पहुँच जाती है तो हम हर मस्जद के इमाम से और हर मस्जद के मोजिन से एक अपील भ लोग उसका जो है बिल्कुल तहे दिल से उसके जी का पालन भी करें लौड स्पीकर को लेकर सरकार का जो गैडलाइन है उसको हर वेक्ति को पालन करना चाहिए चाहे वो सनातन धर्म का केंदर हो चाहे इसलामिक जगत का केंदर हो चाहे गुर द्वारा हो मदर्शा हो मंदिर हो क्योंकि उत्तर प्रदेश के सस्वे मुक्वंत्र जी का जो दिसा निर्देश है वो साराहनीय है वो सभी समदाई सभी वर्क के लिए है एक सामान है हम लोग पहले ही हमारे हनमानगणी पर जो हमारा बावन एकर का परिशर है उस परिसर से बाहर एक सब आवाज नहीं जाती थोड़ा सा मेला हर वक्त भीर होती है इसके नाते जो परसासन की जो माईक है उससे ही कि हाँ आदमी दूरी बना के रखे हैं लाइन में दर्शन करें ये बार बार उससे चला करता है